इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fosrium Powder एंटीबायोटिक्स नामक दवाओं के वर्ग से संबंधित है। यह संक्रमण फैलाने वाले बैक्टीरिया को मारकर काम करता है। इस दवा का उपयोग मूत्रमार्ग के संक्रमण के इलाज या रोकथाम के लिए किया जाता है। यह आपके लक्षणों को ठीक करने और इन्फेक्शन के इलाज में मदद करता है। को खाली पेट पर लिया जाना चाहिए, विशेष रूप से सोने से पहले, मूत्राशय को खाली करने के बाद। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। Dose इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं, लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटीबायोटिक का कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए। जब तक आप पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, चक्कर आना, योनि में सूजन और अपच शामिल हैं। अगर दो से तीन दिन बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है या ये साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान करते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक से एलर्जी है या किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को इसका इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा का उपयोग करते समय शराब और कैफीन युक्त पेय लेने से बचें। यह आपको नींद और चक्कर महसूस कर सकता है। इन लक्षणों के महसूस होने पर वाहन न चलाएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।